Welcome to government jobs for you YouTube channel. आज इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC CHSL examination 2019 की। इस रिक्रूटमेंट में स्पेशली जो रिक्रूट किए जाते हैं वो है post office clerk, data entry operator and lower division clerk, जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट के विभिन्न विभाग में आपको रिक्रूट किया जाता है। इस रिक्रूटमेंट के बारे में बहुत से एस्पिरेंट्स को पता नहीं चलता है और इसको वो जानकारी के अभाव में फिल नहीं कर पाते हैं, फिलअप नहीं कर पाते एग्जामिनेशन फॉर्म को। तो हमारे चैनल का मुख्य पर्पज़ भी यही है कि हम बहुत ज़्यादा लोगों तक इस अवेयरनेस को बढ़ाएँ ताकि वो सरकारी नौकरियों में ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट करें। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिए और इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपने किस तरह से आवेदन करना है, इसके लिए क्या क्वालिफिकेशन रहने वाली है और आप एग्जामिनेशन पैटर्न क्या होने वाला है। तो शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले आपने अगर अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और आप रेगुलरली अपडेटेड रहना चाहते हैं central government, Himachal government jobs के लिए, तो आप जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। SSC invites application is conduct to conduct combined higher secondary level plus 2 examination 2019 for the recruitment of lower division clerk, junior secretariat assistant, postal assistant, sorting assistant, data entry operator. इन जो वैकेंसीज हैं इन सब के लिए रिक्रूटमेंट अभी हो रही है। अब बात करते हैं कि टोटल वैकेंसीज कितनी है। अभी इन्होंने वैकेंसीज को टोटल अब नहीं बताया है कि कितनी है, लेकिन पिछले साल के अकॉर्डिंग हम आपको बता रहे हैं। लास्ट ईयर 3200 के आसपास थी, तो इस बार हम अप्रॉक्सीमेट 3000 यहाँ पर रख रहे हैं, जो कि बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है। इसमें जो, जो मेन जो पोस्ट फिलअप होंगी वो है lower divisional clerk, junior secretariat assistant, postal assistant, जिसको कि हम सिंपल भाषा में अगर कहें post office clerical staff. Next यहाँ पर है sorting assistant and next finally यहाँ पर है डाटा एंट्री ऑपरेटर। अब यहाँ पर बात करें कि ये जॉब किस तरह की है, तो मैं आपको बता दूं ये सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब है और आपका पे स्केल यहाँ पर बहुत अच्छा रहेगा। आप अपने आसपास के पोस्ट ऑफिस में देखते होंगे कि वहाँ पर क्लरिकल स्टाफ है, तो उसका जो रिक्रूटमेंट होती है पोस्ट ऑफिस में जो क्लरिकल स्टाफ रिक्रूट होता है वो इसी रिक्रूटमेंट के माध्यम से रिक्रूट किया जाता है। और बहुत से लोगों को इसके बारे में अभी नॉलेज भी नहीं होती है कि ये कहाँ से इनकी रिक्रूटमेंट होती है। तो मैं आपको बता दूं कि एग्जामिनेशन की आप सबसे पहले बता दूं कि इसमें इंपॉर्टेंट डेट्स क्या-क्या रहने वाली है। सबसे पहले यहाँ पर जो अप्लाई करने की जो स्टार्टिंग डेट थी वो थी 5 मार्च 2019 और क्लोजिंग डेट रहेगी 5 अप्रैल 2019। और इसके बाद अगर बात करूं कि आपका जो एग्जामिनेशन होगा वो कब होगा, इसमें आपका जो टीयर 1 होगा तो वो आपका सीबीटी होगा, मतलब कि कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। इसके लिए आप 1 जुलाई 2019 से लेकर 26 जुलाई 2019 तक ये एग्जामिनेशन चलेंगे। और बात की जाए यहाँ पर मेन एग्जामिनेशन की, जो टीयर सेकंड एग्जामिनेशन होगा जो कि डिस्क्रिप्टिव होगा वो होगा आपका 29 सितंबर 2019 को।
अब बात करें यहाँ पर कि आपका जो पे स्केल क्या रहने वाला है। अगर बात मैं करूँ लोअर डिवीज़न क्लर्क की तो यहाँ पर आपका जो पे स्केल रहेगा lower division clerk junior secretariat assistant आपका यहाँ पर रहेगा 5200 से लेकर 20200 साथ में आपको 1900 रुपीज़ का ग्रेड पे मिलेगा। पोस्टल असिस्टेंट मतलब कि post office clerk, sorting officer जो असिस्टेंट होंगे, इसका जो पे स्केल भी आपका सेम ही रहेगा, लेकिन यहाँ पर आपको ग्रेड पे थोड़ा सा हाई मिलेगा। यहाँ पर ग्रेड पे रहेगा ट्वेंटी फोर हंड्रेड रुपीज़। नेक्स्ट अगर बात करूँ मैं डाटा एंट्री ऑपरेटर की तो यहाँ पर पे स्केल सेम रहेगा, थोड़ा सा यहाँ पर ग्रेड पे इक्वल रहेगा पोस्ट ऑफिस क्लरिकल के जैसा। फाइनली यहाँ पर है data entry operator grade A, तो यहाँ पर पे बोर्ड आपका बिल्कुल इक्वल रहेगा जितनी वैकेंसीज आपके ऊपर डाटा एंट्री ऑपरेटर या पोस्ट ऑफिस असिस्टेंट की। अब बात करते हैं यहाँ पर क्वालिफिकेशन की। यहाँ पर जो क्वालिफिकेशन है आप बारहवीं पास होने चाहिए, किसी भी स्ट्रीम में आप बारहवीं पास होने चाहिए, चाहे आपने साइंस में प्लस टू की हो या आपने आर्ट्स में प्लस टू की हो या आपने कॉमर्स में की हो, आपका बारहवीं पास होना जरूरी है। एज लिमिट की बात की जाए तो यहाँ पर जो मिनिमम एज रहेगी वो रहेगी 18 साल एंड मैक्सिमम एज रहेगी 27 ईयर्स। अगर मैं बात करूँ schedule caste and schedule tribe के लिए तो आप 27 साल के बाद 5 साल को और जोड़ लीजिएगा, मतलब कि आपके लिए लास्ट जो अपर एज लिमिट रहेगी वो रहेगी 32 ईयर्स। और मैं बात करूँ ओबीसी के लिए तो आप यहाँ पर तीन साल और ऐड कर लीजिएगा तो आपकी लास्ट एज रहेगी 30 साल, लेकिन जनरल के लिए लास्ट जो अपर एज लिमिट है वो 27। एग्जामिनेशन पैटर्न की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर जब आपका एग्जामिनेशन होगा वो यहाँ पर तीन टायर में होगा, मतलब कि यहाँ पर जो तीन आपको लेवल क्रॉस करने पड़ेंगे उसके बाद आपकी यहाँ पर सिलेक्शन होगी। फर्स्ट आपका रहेगा कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन जो कि आपका होगा 1 जुलाई 2019 से लेकर 26 जुलाई 2019 के बीच में। यहाँ पर आपका जो एग्जामिनेशन होगा ये आपका कंप्यूटर बेस्ड होगा, जहाँ पर आपको क्लिक करना है चार ऑप्शन में से पांच ऑप्शन में से आपको सही कुछ क्लिक करना है। यहाँ पर आपका रहेगा इंग्लिश लैंग्वेज जो कि आपका बेसिक नॉलेज रहेगा इंग्लिश में। इसमें आपके 25 क्वेश्चन होंगे और आपका जो मार्क्स रहेंगे वो रहेंगे 100, मतलब कि एक क्वेश्चन दो नंबर का रहेगा। नेक्स्ट यहाँ पर है जनरल इंटेलिजेंस, तो इसके भी 25 क्वेश्चन रहेंगे, दो नंबर का एक क्वेश्चन होने वाला है। फाइनली यहाँ पर है क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो कि बेसिक अर्थमेटिक स्किल्स आपसे यहाँ पर पूछेंगे, 25 क्वेश्चन ये रहेंगे जो कि आपके 50 मार्क्स के यहाँ पर भी होंगे। फाइनली यहाँ पर है जनरल अवेयरनेस जो कि 25 नंबर के होंगे, सॉरी 25 क्वेश्चन होंगे और 50 मार्क्स के ये टाइम ड्यूरेशन की बात की जाए तो यहाँ पर आपको 60 मिनट के अंदर 100 क्वेश्चन सॉल्व करने होंगे और टोटल मार्क्स रहेंगे 200। आपका एग्जामिनेशन मैंने पहले भी कहा था कि ऑनलाइन बेस्ड होगा। अब बात करते हैं यहाँ पर सेकंड जो आपका एग्जामिनेशन होगा, मतलब कि सेकंड स्टेप, इसको आप मेन बोल सकते हैं। अगर आप पहले पेपर में पास हो जाते हो तो आपका यहाँ पर डिस्क्रिप्टिव पेपर भी होगा, ये आपका 100 नंबर का होगा। इसमें आपको क्या करना होगा कि इसमें आपको ऐसे लिखना होगा और एक लेटर या एप्लीकेशन लिखने होंगे। ऐसे के लिए आपको 200 से लेकर 250 मार्क्स वर्ड का कुछ ना कुछ ऐसे लिखना होगा। साथ में लेटर या एप्लीकेशन आपको कम से कम एक से 50 वर्ड से लेकर 200 वर्ड तक लिखना होगा। आप अगर हमें फॉलो करना चाहते हैं तो आप हमें Instagram पे फॉलो कर सकते हैं। आपको Instagram आईडी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाकर आप हमें Instagram में फॉलो कर सकते हैं। साथ में अगर आप हमारे ब्लॉग चैनल को सब्सक्राइब करना चाहते हैं तो आप उसका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। हमें ज़रूर फॉलो करें ब्लॉग चैनल में भी और Instagram में भी। बात यहाँ पर अगर करें टीयर टू अगर आपने क्लियर कर लिया तो उसके बाद आपका क्या होगा कि टीयर थ्री के लिए आपको बुलाया जाएगा, जो कि रहेगा स्किल टेस्ट या टाइपिंग टेस्ट। इसमें आपका टाइपिंग टेस्ट होगा। For the post of data entry operator की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर आपको 8000 जो की प्रेस है वो आपको करने पड़ेंगे एक घंटे के अंदर, ठीक है। तो ये आपका, आपको जैसे जैसे आप एग्जामिनेशन पास करते जाओगे तो आपका पता चलता जाएगा। एप्लीकेशन फ़ीस की बात करूं तो जनरल और ओबीसी के लिए रहेगा सौ रुपये की application fees. Schedule caste, schedule tribe and female, साथ में पर्सन विद डिसेबिलिटी के लिए कोई भी फीस नहीं रहनी, they are totally exempted. Important dates के मैंने आपको बता दिया पहले, लेकिन फिर मैं आपको दोबारा से बता देता हूं कि आपको अप्लाई करने की जो अंतिम तिथि रहेगी वो रहेगी पाँच अप्रैल 2019। कंप्यूटर बेस्ड टीयर वन आपका होगा, जो एग्जामिनेशन है वो होगा एक जुलाई से लेकर 26 जुलाई 2019 के बीच में। और मैं यहाँ पर बात करूँ tier three sorry tier two जब का मेन होगा वो होगा 29 सितंबर 2019 को। इसके लिए अगर आप अभी अप्लाई करना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो आज के वीडियो में सिर्फ इतना ही, मिलते हैं।